आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friend, the question is, हमको यहाँ क्वेश्चन में दिए गए which noble gas is used in gas chromatography. तो गैस chromatography में आपका कौन सी noble gas use होती है? हीलियम, क्रिप्टॉन, रेडॉन, आर्गन। ठीक है, तो जो गैस chromatography होती है वो क्या, it is a common type of chromatography used in analytical chemistry for separating and analysing compounds that can be vaporised without decomposition. ठीक है, जो आपके बहुत जल्दी वेपोराइज्ड हो जाते हैं, ठीक है, वेपोराइज्ड विदाउट डीकम्पोजिशन, तो उनके जो आपके कंपाउंड्स होते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, गैस chromatography में आपको एनालाइज करते हैं और आपका क्या है, हम लोग इनको सेपरेट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ये जो होता है ये गैस chromatography है, वहाँ आपको क्या है कि जो आपके, अ, सेपरेटिंग, अ, मतलब हम सेपरेट करते हैं analyse compound that can be vaporised without decomposition. ठीक है, तो जो आपकी गैस chromatography है इसमें जो आपका मोबाइल फेस होता है जिसको बोलते हैं मूविंग फेस, ठीक है, mobile phase. So mobile phase में हम लोग क्या यूज करते हैं, गैस कैरियर यूज करते हैं। ठीक है, कैरियर गैस, और कैरियर गैस जो होनी चाहिए वो आपकी इनर्ट होनी चाहिए। ठीक है, सो इनर्ट गैस जो है वो आपकी कौन सी है, यहाँ पर हम लोग, अ, जो इनर्ट गैस लेते हैं वो हीलियम लेते हैं। ठीक है, हीलियम ले सकते हैं या नाइट्रोजन। तो मोस्ट प्रोबेबली जो है वो हम लोग 90% जो है वो हम लोग हीलियम यूज करते हैं। मतलब जितने भी आपके इंस्ट्रूमेंट होंगे उनमें 90%, अ, जो है, अ, अ, मतलब, अ, अप्रोक्सीमेटली 90% ऑफ इंस्ट्रूमेंट एल्दो, अ, जो है वो आपका क्या है, हीलियम गैस जो है ये प्रेफर करते हैं। ठीक है, और आप ध्यान रखना कि जो ऑर्गन है वो आपका, अ, जो है हीलियम के मुकाबले जो है, अ, अ, वो आपका पूरर, अ, क्रोमेटोग्राफिक अ, मतलब होता है। ठीक है, so argon is expected to produce poorer chromatography compare to helium. Helium के कंपैरिजन में जो ऑर्गन होता है वो आपका, अ, अ, हीलियम से कम क्रोमेटोग्राफिक जो भी आपकी टेक्निक होती है वो आपको जो है उसमें कम देखने को मिलता है। इसमें आपका क्या हीलियम जो है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है, सो जो इनर्ट फेज, इनर्ट गैस है मतलब मोबाइल फेज कहलाता है, गैस कैरियर बोलते हैं, ये आपका क्या है, हीलियम हम लोग यूज करते हैं। सो हीलियम जो है वो ऑप्शन नंबर ए में है, so A is the correct answer. ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।